Hi guys, welcome back to the video. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कुछ बेस्ट कर्व डिस्प्ले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि आपको मिल जाएगा 25,000 के नीचे। राइट नाउ 25,000 के नीचे भी बहुत सारे कर्व डिस्प्ले स्मार्टफोन अवेलेबल है, लेकिन मैंने आपको उन्हीं स्मार्टफोन के बारे में बताया है जो कि अपने प्राइस के हिसाब से वैल्यू फॉर मनी है। तो काफ़ी रिसर्च, रिव्यूज और एनालिसिस के बाद हमने आपको बताया है top 5 best curve display smartphone, जो कि आपको मिल जाएगा 25,000 के आसपास। और फिलहाल दोस्तों अमेजॉन और फ्लिपकार्ट के ऊपर साल की सबसे बड़ी सेल भी चल रही है, तो अभी आपको 30,000 वाले फ़ोन 25,000 के नीचे ही मिल जाएगा, वो भी बिना किसी ऑफर और डिस्काउंट के। तो ये काफ़ी सही समय है स्मार्टफोन बाय करने के लिए। तो ऐसे में अगर आपका बजट 25,000 के आसपास है तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। और दोस्तों आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो इसलिए हमने इन पांचों स्मार्टफोन को ओवरऑल स्पेसिफिकेशन के बेसिस पर रैंकिंग किया है। तो हम शुरू करेंगे लास्ट के नंबर से, नंबर 5 से। एंड नंबर 5 पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन का डिजाइन एंड कैमरा परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है। वैसे देखा जाए तो ये एक ऑलराउंडर पैकेज है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ वीवो वी ट्वेंटी नाइन ई के बारे में। वैसे तो इस फोन का प्राइस 27,000 के आसपास है, लेकिन अभी आपको 25,000 के नीचे ही मिल जाएगा, वो भी बिना किसी स्पेशल बैंक डिस्काउंट के। और 25,000 के नीचे देखोगे तो अच्छा फोन है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में। स्टार्ट कर लेते हैं डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज काफी यूनिक रहेगा, ड्यूल टोन डिजाइन के साथ आता है। वैसे बैक पैनल ग्लास से बना हुआ है, हाँ फ्रेम प्लास्टिक का ही है। सिर्फ 7.6 mm की थिकनेस है, मतलब बहुत ही पतला फोन है ये। एंड 181 ग्राम वेट है, तो वेट भी ज्यादा नहीं है। तो ओवरऑल डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी वाइज बहुत ही कमाल का रहेगा ये। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो फाइव जी सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे। इस फोन में हमें सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर मिलता है एंड स्पीकर की आउटपुट अच्छी है और 3.5 mm का जैक भी नहीं है। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Out of the box Android 13 के साथ आता है ये phone, based on Funtouch OS 13। By default इस फोन को 2 इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड 3 इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। चलिए अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो इस फोन में लगा हुआ है 5000 मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी और साथ में ही 44 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। कैजुअल यूज में एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप इजीली दे देगा ये फोन आपको। बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो डिस्प्ले बहुत ही कमाल का मिलता है आपको। जी हाँ, इस फोन में लगा हुआ है 6.78 इंचेस की फुल एच डी प्लस 10 बिट वाला सुपर एमोलेड डिस्प्ले और ये एक कर्व डिस्प्ले है। 120 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है, 300 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट मिल जाती है एंड अप टू 1300 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस दी गई है। सो ओवरऑल डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है। कर्व पैनल है तो बेजल्स वगैरह बहुत ही कम है, तो मल्टीमीडिया कंजप्शन के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। हाँ, अगर स्टीरियो स्पीकर होता तो ज़्यादा अच्छा रहता। कैमरा के बारे में बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा दिया गया है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है और ये ओ I S support के साथ भी आता है। वहीं सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए है। रियर कैमरे से 1080p में 60 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट में 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है जो कि ऑटो फोकस के साथ भी आता है। इस कैमरे से फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो इस फोन का ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहेगा, चाहे वो फ्रंट कैमरा हो या फिर रियर कैमरा, दोनों ही काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है लगभग हर सिनेरियो में।
वैसे भी ये एक कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन ही है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है स्नैपड्रैगन 695 वाला 5G चिपसेट। ये एक काफ़ी स्टेबल चिपसेट है, सिक्स एन एम पर बना हुआ है एंड फोर लाख से ऊपर अंतुतु स्कोर आता है। साथ में U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल टास्क में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। मीडियम लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं, बट ध्यान रहे ये एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन नहीं है। खैर कनेक्टिविटी की बात करें तो ये फोन सात फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है। इसके अलावा फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा। डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.1 वर्जन का सपोर्ट दिया गया है। प्राइसिंग की बात करें तो eight G B RAM and one twenty eight G B storage के लिए ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ है और फिलहाल दो से ढाई हज़ार रुपये तक का बैंक डिस्काउंट भी आपको देखने को मिल जाएगा। सो ऑफर वगैरह लगाकर पच्चीस हज़ार के आसपास मिल जाएगा ये फ़ोन आपको। और पच्चीस हज़ार के हिसाब से देखा जाए तो अच्छा है, स्पेशली डिस्प्ले और कैमरा और डिज़ाइन तो है ही अच्छा। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। बात करें फोर्थ नंबर के स्मार्टफोन के बारे में तो नंबर फोर पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये एक प्योर परफॉर्मेंस सेंटर के स्मार्टफोन है दोस्तों। इसके अलावा कैमरा और डिस्प्ले तो है ही कमाल का। इस फोन का नाम है iQOO Z7 Pro 5G। बाईस से चौबीस हज़ार के बीच में मिल जाएगा ये फ़ोन। तो चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में। स्टार्ट कर लेते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज ये फ़ोन काफ़ी प्रीमियम है। वैसे बैक पैनल ग्लास से बना हुआ है और फ्रेम प्लास्टिक का ही है। सिर्फ 7.4 mm की थिकनेस है, मतलब बहुत ही पतला फ़ोन रहेगा ये। एंड 175 ग्राम वेट है, तो वेट भी ज़्यादा नहीं है। I P fifty two की रेटिंग भी मिल जाती है, तो हल्का फुल्का डस्ट एंड स्प्लैश प्रूफ भी है। तो ओवरऑल डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो इस फोन में आपको मिलेगा single bottom firing speaker and speaker की आउटपुट अच्छी है और 3.5 mm का जैक नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। इस फोन में आप दो फाइव जी सिम लगा सकते हैं, लेकिन एस डी कार्ड नहीं लगा सकते। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Out of the box Android 13 के साथ आता है ये phone, based on Funtouch OS 13। इस फोन को टू इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा और थ्री इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। अब जान लेते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो बैटरी के बारे में बात करें तो इस फोन में आपको मिलता है 4600 मिली एम्पियर की बैटरी, जो कि सपोर्ट करती है 66 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को। तो काफ़ी तेज़ी से बैटरी चार्ज हो जाएगा और कैजुअल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप भी दे देगा ये फ़ोन आपको। वैसे बात करें डिस्प्ले के बारे में तो डिस्प्ले आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। जी हाँ, इस फोन में लगा हुआ है 6.78 इंचेस की full H D plus ten bit वाला सुपर एमोलेड डिस्प्ले और ये एक कर्व डिस्प्ले है। 120 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 300 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट दी गई है एंड अप टू 1300 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो ओवरऑल डिस्प्ले काफ़ी अच्छा दिया गया है प्राइस के हिसाब से। कर्व पैनल है तो बेजल्स वगैरह ना के बराबर है, देखने को काफ़ी अच्छा रहेगा और कंटेंट वॉचिंग के लिए भी अच्छा है। कैमरा के बारे में बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा दिया गया है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है और ये ओ I S support के साथ भी आता है। सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है जो कि डेप्थ कैमरा है। तो जी हाँ, अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं है। रियर कैमरे से 4K में 30 एफ एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से फुल एच डी में 30 एफ एस तक ही वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। ओवरऑल इस फोन का मेन कैमरा काफी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है, डे लाइट और लो लाइट दोनों ही सिनेरियो में। वैसे अल्ट्रा वाइड लेंस होता तो ज़्यादा बेहतर रहता।
खैर बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 वाला 5G चिपसेट। ये एक flagship टाइप का चिपसेट है जो कि 4 nm पर बना हुआ है। साढ़े सात लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में UFS 2.2 वाला storage and LPDDR4X वाला रैम है, तो परफॉर्मेंस वाइज भी काफी अच्छा रहेगा। नॉर्मल टास्क में कोई लैग और जिटरिंग इशू देखने को नहीं मिलता है। आराम से आप हाई लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो ये फोन 10 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है, 4G प्लस का सपोर्ट अवेलेबल है, वाईफाई 6 आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.3 वर्जन का सपोर्ट मिलता है। प्राइसिंग की बात करें तो eight G B RAM and one twenty eight G B storage के लिए ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ है और दो हज़ार रुपये तक का बैंक डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा, वो आप जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो ये एक कंप्लीट पैकेज रहेगा, चाहे वो डिजाइन, डिस्प्ले या फिर कैमरा हो। खैर ये रहे प्रोज एंड कॉन्स, आप पढ़ सकते हैं। वहीं दोस्तों नंबर थ्री पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, ये फ़ोन वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। वैसे कहा जाए तो ऑलराउंडर पैकेज है। इस फोन का नाम है Infinix Zero thirty five J. Twenty five thousand के नीचे बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी फ़ोन है ये। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट कर लेते हैं डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज बहुत ही अच्छा है ये फ़ोन। ये वाला ग्लास पैक के साथ आता है और ये वाला वीगन लेदर से बना हुआ है। वैसे फ्रेम जो है वो प्लास्टिक का ही है। सिर्फ 7.9 mm की थिकनेस है, मतलब पतला फोन है एंड 185 ग्राम वेट है, तो वेट भी ठीक ठाक है। IP53 की रेटिंग भी मिल जाती है, तो हल्का फुल्का डस्ट एंड स्प्लैश प्रूफ भी रहेगा। Overall design and build quality में काफ़ी शानदार है। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है एंड स्पीकर की आउटपुट काफ़ी अच्छी है और 3.5 mm का जैक अवेलेबल नहीं है। इस फोन में आप दो 5G सिम लगा सकते हैं, लेकिन SD कार्ड नहीं लगा पाएंगे। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Out of the box Android 13 के साथ आता है ये phone, based on XOX 13। इस फोन को वन ईयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड टू इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। और हाँ, इस फोन में आपको मिलेगा इन्फिनिक्स का डायलर, मतलब सामने वाले को बिना बताए ही कॉल रिकॉर्ड कर पाएंगे। अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो बैटरी के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 5000 मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी और साथ में ही 68 वॉट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। नॉर्मल टास्क में एक दिन का बैटरी बैकअप इजीली दे देगा ये फोन आपको। खैर बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.78 इंचेस की full H D plus ten bit वाला सुपर एमोलेड डिस्प्ले और ये एक कर्व डिस्प्ले है जो कि 144 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट दी गई है एंड 950 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो ओवरऑल प्राइस के अकॉर्डिंग डिस्प्ले आपको एक्सीलेंट क्वालिटी का ऑफर किया गया है। कर्व पैनल है तो बेजल्स वगैरह ना के बराबर है। कंटेंट वॉचिंग के लिए बेस्ट रहेगा ये फोन। कैमरा के बारे में बात करें तो बैक साइड में तीन कैमरा दिया गया है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 108 मेगापिक्सल का है और ये OIS सपोर्ट के साथ भी आता है। सेकंड कैमरा 13 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए है और थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है। रियर कैमरे से 4K में 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है जो कि ऑटो फोकस के साथ भी आता है। इस कैमरे से भी 4K में 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस डिसेंट टाइप का रहेगा। डे लाइट में काफी सही से परफॉर्म कर लेता है। OIS होने की वजह से लो लाइट फोटोग्राफी भी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है।
बाकी रियर और फ्रंट दोनों ही कैमरे से 4K में 60 एफपीएस तक वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ब्लॉगिंग वगैरह के लिए भी ये फोन अच्छा रहेगा। परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है मीडिया टेक डायमेंसिटी 8020 वाला 5G चिपसेट। ये एक न्यू चिपसेट है जो कि 6 एन एम पर बना हुआ है। 7 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। इसके अलावा UFS 3.1 वाला स्टोरेज है and L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल यूजर्स में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा, आराम से आप हाई लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो 14 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है ये फोन। 4G प्लस का सपोर्ट अवेलेबल है, वाईफाई 6 आता है, वाईफाई कॉलिंग है, ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है और NFC भी है। प्राइस की बात करें तो eight G B RAM and two fifty six G B storage के लिए ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ है। एडिशनली हज़ार से दो हज़ार का बैंक डिस्काउंट भी दिया गया है, वो आप जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो प्राइस के हिसाब से काफ़ी वैल्यू फॉर मनी फ़ोन है ये। पच्चीस हज़ार के नीचे ये एक कंप्लीट फ़ोन है। खैर ये रहे प्रोज एंड कॉन्स, आप पढ़ सकते हैं। नंबर टू पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन में आपको बहुत सारे फ्लैगशिप लेवल का फीचर्स देखने को मिल जाएगा। खैर इस फोन का नाम है मोटो एज फोर्टी। आमतौर पर इस फोन का प्राइस थर्टी थाउजेंड के आसपास होता है, लेकिन अभी आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अराउंड मिल जाएगा। एंड इस प्राइस पॉइंट पर काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी फ़ोन रहेगा ये भी। चलिए जल्दी से डिटेल में आपको बताते हैं। स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो इस फोन का जो फॉर्म फैक्टर है बहुत ही कमाल का है। बैक पैनल वीगन लेदर से बना हुआ है और जो फ्रेम है वो भी एल्यूमिनियम से बना हुआ है। सिर्फ 7.6 एम एम की थिकनेस है, मतलब काफ़ी पतला फोन रहेगा ये। एंड ओनली 167 ग्राम वेट है, तो वेट भी बहुत ही कम है। और साथ में ही I P sixty eight rating के साथ भी आता है, मतलब ये एक complete dust and waterproof phone भी है। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी में काफ़ी सॉलिड रहेगा ये फ़ोन। कुछ बेसिक फीचर्स भी जान लेते हैं। तो इस फोन में आपको मिलेगा डॉल्बी एटमॉस वाला ड्यूल स्टीरियो स्पीकर और स्पीकर की आउटपुट काफ़ी अच्छी है। 3.5 एम एम का जैक देखने को नहीं मिलेगा। इस फोन में आप एक फाइव जी सिम लगा सकते हैं और साथ में ही एक ई सिम भी। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Out of the box Android 13 पर रन करता है, बेस्ड ऑन माई यू एक्स. तो यू आई के अंदर कोई एड्स और ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलेगा। इस फोन को 2 मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा और 3 इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। और मोटो का फोन है तो थिंक शील्ड की प्रोटेक्शन भी मिल जाएगी आपको। बात करें कुछ मेन फीचर्स के बारे में, तो बैटरी के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 4400 मिली एम्पेयर की बैटरी, जो कि 68 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। कैजुअल यूजर्स में एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगा ये फोन आपको। और हाँ, 15 वोल्ट वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट दिया गया है, जो कि अच्छी बात है। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.55 इंचेस की full H D plus ten bit वाला पी ओलेड डिस्प्ले और ये एक कर्व डिस्प्ले है। 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट के साथ आता है। 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट दी गई है एंड अप टू 1200 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, जिससे आपको ब्राइटनेस से भी इशू नहीं होगा। तो डिस्प्ले वाइज ये फोन भी आउटस्टैंडिंग रहेगा। कर्व पैनल होने की वजह से बहुत ही प्रीमियम दिखता है। बेजल्स वगैरह भी बहुत कम है। मल्टीमीडिया के लिए डेफिनेटली अच्छा रहेगा। कैमरा के बारे में बात करें तो रियर साइड में दो कैमरा दिया गया है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और ये OIS सपोर्ट के साथ भी आता है। सेकंड कैमरा 13 मेगापिक्सल का है, जो कि अल्ट्रा वाइड और मैक्रो फोटो के लिए है। रियर कैमरे से 4K में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं वहीं फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से भी 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो इस फोन का भी जो ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस है वो अबव एवरेज है या फिर डिसेंट टाइप का कह सकते हो। कैमरा कह सकते हो ठीक ठाक रहेगा। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8020 वाला 5G चिपसेट। ये एक न्यू चिपसेट है। छः लाख अस्सी हज़ार से ऊपर अंतुतु स्कोर आता है। साथ में UFS 3.1 वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो एक लाइन में बोलूँ तो नॉर्मल टास्क में परफॉर्मेंस से कोई इशू नहीं होगा आपको, आराम से आप थोड़े बहुत गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी बहुत हीटिंग इशू देखने को मिल सकता है। कनेक्टिविटी के बारे में बात कर लेते हैं तो ये फोन 14 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है। साथ में 4G प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, वाईफाई 6 आता है, वाईफाई कॉलिंग है और ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट दिया गया है, NFC भी आता है। प्राइस के बारे में बात करें तो eight G B RAM and two fifty six G B storage के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। एडिशनली बैंक डिस्काउंट वगैरह तो होगा ही अलग से। तो पच्चीस हज़ार के नीचे मिल रहा है तो डेफिनेटली इस फोन को आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे फ्लैगशिप फीचर्स मिलता है इस फोन के अंदर आपको। ये रहे इस फोन के भी प्रोज एंड कॉन्स। बात कर लेते हैं अपने लास्ट स्मार्टफोन के बारे में। तो गाइस नंबर वन पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन में आपको मिलता है 200 मेगापिक्सल वाला camera setup and 100 watt fast charging का सपोर्ट। बाकी ये भी एक ऑलराउंडर पैकेज है। मैं बात कर रहा हूँ Realme 11 Pro Plus 5G के बारे में। नॉर्मली इस फोन का प्राइस थर्टी थाउजेंड के आसपास होता है, लेकिन अभी आपको 25 से छब्बीस हज़ार के बीच में ही मिल जाएगा, वो भी बिना किसी ऑफर और डिस्काउंट के। एंड 25 से छब्बीस हज़ार के बीच में बहुत ही कमाल का फोन रहेगा ये भी। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो इस फोन का जो बैक पैनल है दोस्तों, वीगन लेदर से बना हुआ है, जो कि डेफिनेटली बहुत ही प्रीमियम लगता है देखने में। सिर्फ 8.2 mm की थिकनेस है एंड 189 ग्राम वेट है और IPX4 की रेटिंग भी मिल जाती है, तो हल्का फुल्का स्प्लैश प्रूफ भी रहेगा। बाकी ओवरऑल डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी में आउटस्टैंडिंग रहेगा ये फोन। कुछ बेसिक फीचर्स भी जान लेते हैं। तो इस फोन में आपको मिलता है ड्यूल स्टीरियो स्पीकर और स्पीकर की आउटपुट अच्छी है। इस फोन में आप दो फाइव जी सिम लगा सकते हैं, लेकिन एस डी कार्ड नहीं लगा पाएंगे और 3.5 mm का जैक भी नहीं है। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Out of the box Android 13 के साथ आता है ये phone, based on Realme UI 4.0। इस फोन को 2 मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा और 3 इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। और ध्यान रहे एड्स और ब्लोटवेयर देखने को मिल सकता है आपको सॉफ्टवेयर के अंदर। चलिए इसके साथ ही कुछ मेन फीचर्स भी जानते हैं। तो इस फोन में लगा हुआ है 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी और साथ में ही 100 वॉट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, जो कि काफी तेजी से बैटरी चार्ज कर देगा और एक दिन का बैटरी बैकअप भी दे ही देगा आपको। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.7 इंचेस की full H D plus ten bit वाला कर्व एमोलेड डिस्प्ले, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट मिल जाती है और 900 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस दी गई है। तो डिस्प्ले वाइज एक्सीलेंट रहेगा ये फोन। कर्व डिस्प्ले है तो यूज करने में काफी प्रीमियम लगेगा आपको और कलर्स कैलिब्रेशन भी सही किया गया है। कैमरा के बारे में बात करें तो रियर साइड में 3 कैमरा दिया गया है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 200 मेगापिक्सल का है और ये OIS सपोर्ट के साथ भी आता है। इसके साथ ही सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए है और थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और ये मैक्रो कैमरा है। रियर कैमरे से 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे।
तो ओवरऑल दोस्तों इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा प्राइस के हिसाब से। 200 मेगापिक्सल का कैमरा है तो डिटेलिंग वगैरह अच्छी देखने को मिल जाती है, इवन लो लाइट में भी अच्छे फोटो आ जाते हैं। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 वाला 5G चिपसेट। ये एक न्यू चिपसेट है, 6 लाख से ऊपर अंतुतु स्कोर आता है। साथ में ही UFS 3.1 वाला storage and LPDDR4X वाला रैम है। तो कैजुअल यूजर्स में परफॉर्मेंस से कोई इशू नहीं होगा आपको। मीडियम टू हाई लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको गेमिंग के लिए ही चाहिए तो शायद इससे बेटर स्मार्टफोन आपको और भी मिल जाएगा। बाय द वे कनेक्टिविटी के बारे में बात कर लेते हैं। सो ये फोन 9 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है, साथ में ही 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मिल जाएगा। वाईफाई 6 आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट दिया गया है। प्राइसिंग की बात करें तो eight G B RAM and two fifty six G B storage के लिए ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ है। थोड़े बहुत बैंक डिस्काउंट वगैरह भी मिल जाएगा। तो पच्चीस हज़ार के आसपास देखा जाए तो अच्छा फ़ोन है। ये रहे इस फोन के भी प्रोज एंड कॉन्स। तो दोस्तों यही थे top 5 best and ultimate curve display smartphone जो कि आपको मिल जाएगा पच्चीस हज़ार के आसपास। प्राइस थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकता है समय के साथ, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। कुछ भी डाउट और कंफ्यूजन रह गया है तो आप कमेंट कीजिए। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके साथ ही मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।